यूनाइटिर किंग्डम जिसकी एकोनोमी अब टूबने वाली है ऐसा हम नहीं OECD का कहने है OECD एक पैरिस की ओर्गनेजिशन है Organization for Economy, Cooperation and Development ब्रिटेन जो की दुनिया में एक फेमस कंट्री है आज वो लोग अपने घर के समान को बेच रहे है क्या UK, Sri Lanka वाली situation में आने वाला है British Empire, जो एक टैम पर किसी के आगे नहीं जुगता था आज वो स्टैक्फलेशन का सिकार है क्या होता है स्टैक्फलेशन? आई ये इस वीडियो में जान इस पूरे क्रैसिस के पास फेक्ट्स हैं जो एक दूसर से कनेक्टे लिए चलिये, समझते है स्वागत है आपका तैक्फलेशन दुबारा फिर से The British economy is in crisis It has lost control of the British economy The British pound has fallen to its lowest level ever against the US dollar The city of London woke up to a currency crisis Shocking the markets and leading the Bank of England to intervene Fact No.1 2008 का Financial Crisis Japan export करती है कार USA export करता है वैपन और China export करता है वाइरस तो UK का मेन प्रड़क्ट क्या है जिसके वाज़े से UK ग्रो करता है UK का मेन प्रड़क्ट है Stability London पिछले 500 सालों से stable है Wars आए गए, वाइरस आए गए, लीडर्स आए और गए लेकिन London की stability कहीं नहीं गई ये stability दुनिया के बड़े-बड़े banks को attract करती है जैसे की HSBC, Barclays, Standard Chartered इनके बड़े-बड़े headquarters लंडन में है UK की economy इन्ही Financial Services पर dependent है 2008 के Financial Crisis के बाद ये पूरे की पूरे collapse होने वाली थी recession, किसी को job नहीं मिल रही थी और solution लोगों के हातों में पैसे दे दो directly नहीं लेकिन indirectly इस चार्ट को दे UK में जो home loan पहले 6.3% में मिलता था आज वही loan 2.5% में मिलने लगा है इससे क्या हुआ as a interest जो पैसा उनके पास जाने वाला था वो लोगों के हातों में आने लगा लोगों की purchasing power बड़ी इसे economics में quantitative easing भी कहते और इसके बाद तो क्या लगा होगा आपको loan और बड़ा नहीं बिलकुल नहीं और इसके बाद तो loan और भी जादा कम होता गया loan का interest 2.5% से कम होके 1.2% पे आ गया 2022 में UK का interest दे 14 सालों में जो अब तक नहीं रहा उसको record को तोड़के ऊपर चला गया जिसके लिए कोई भी prepare नहीं था यानि की एक average family उसकी income का 27% हिस्सा आज के समय में UK में home loan में जा रहा है मंतली loan ही पे कर पार 2.2% ब्रेक्जिट जिस प्रिटेन ने पुरे वर्ल्ड में अपनी कॉलोनी बना रखी है अब उन्हें अपने नेशनलिजम का खयाल आया 2016 में उन्होंने यूरोप union से अपना रिस्ता तोड़ दिया यूरोप का हिस्सा होने की वज़े से ट्रेड इसली होती थी यूरोप के लोग आसाने से यूके आ जा सकते थे किसी भी देश को आगे बढ़ने के लिए skilled लोग चाहिए जो यूरोप में थे और वो यूके से यूरोप में आया जाया करते थे और अब उसके नंबर्स कम हो चुके हैं पिछले साल किसी पेट्रोल पंप पे फ्यूल ही नहीं था क्योंकि ट्रक ड्राइव करने के लिए ड्राइवर ही नहीं थे फ्यूल करना होने का मतलब मार्केट में गुट्स टाइम पर ना पोचना जिसका रिजल्ट मार्केट में आती यह है महंगाई जिससे होता है इंफलेशन, Brexit और interest rate के वज़े से UK में cost of living increase हो रही थी BBC का कहना है कि आप इस chart में देख सकते हैं कि consumer inflation 10% पी पहुच चुका है यह inflation होता किन वज़े से इसके दो कारण है चलिए समझते हैं कि लोगों के पास बहुत सारा पैसा है और लोग चीजों को खरीदना चाते हैं तब यह inflation बढ़ता है और दूसरा चीजों के market में पहुचते पहुचते उसका price बल जाता है जिसके वज़े से वो बहुत कमी लोग खरीद पाते हैं अब आते हैं stackflation जिसके हमने बात करी थी आखिर stackflation होता क्या है Recessence means no job inflation means एक rising price का impact क्या होगा जब यह दोनों मिल जाएंगे यानि बेरोजगारी भी और चीजों के दाम भी इसे कहते हैं stackflation यानि आपकी जो cost of production थी वो 100 रुपे थी market में 110 रुपे में overall profit होता था 10 रुपे का और आज की बात करें तो cost of production होगा यह 500 रुपे market price 155 profit सिर्फ 5 रुपे तो यहाँ पर consumer को लगता है कि price बढ़ रहा है और company को लगता है उसका revenue गिर रहा है बलकि यहाँ पर यह दोनों चीज़े हो रही है चोथा point new leadership यानि new government कोवीड आने से पहले रशिया यूकरेन के वोर होने से भी पहले बोरिस जॉंसन की सरकार गिरने से पहले UK की economy down जा रही थी यानि उस समय UK की economy खत्रे में आ चुकी थी इनके बाद PM कौन बनेगा दो बड़े नाम सामने आए पहला हमारे रशिय शुनक और दूसरे list trust and list trust become the PM of United Kingdom उन्होंने tax cut किये, deregulations किये and reforms किये और यहाँ UK पिगल गया उन्होंने tax cut package इंट्रोड्यूस किया जिसमें कुछ points controversial थी UK में लोग अपनी income का 45% tax pay करते थे वहीं उन्होंने एक plan launch किया जिसमें देड़ लाख pound से ज़्यादा कमाने वारे लोगों के लिए tax कम कर दिया जाएगा प्लस corporate tax income को बढ़ाने का plan बनाया गया जो की 19% से अब 25% तक जाने वाला था government ने इसे hold पर कर दिया suppose UK को चलाने के लिए need है 100 euro की हमने उसमें से tax cut किया और वो बच गया 80 अब बचे बाकी की 20 जिसमें से सडके भी बननी है government employees को salary बेजानी है अब इस 20 euro के लिए क्या किया जाएगा government loan लेगी यानि government is going into debt हमारा पांचवा fact आता है U-turn government इन decision की वज़े से कोई खुश नहीं था IMF खुश नहीं था investors कुश नहीं थे PM को अपनी seat बचाने के लिए कुश यूटन लेने पड़े finance minister को fire करना पड़ा 45% tax रहेगा उसे हटाने से कम करने से मना कर दिया अगले साल से corporate tax को 25% कर दिया जाएगा इनी सब decisions के वज़े से English trust की सरकार को एक बहुत बड़ा जटका लगा और हमारे next PM बने रिशी सुनक हम अपनी next वीडियो में बताने वाले हैं कि रिशी सुनक को PM क्यू बनाया गया और वो क्या ऐसे steps ले सकते हैं कि UK उस खद्रे से बहार निकाए करते हैं कि करते हैं कि भीशा आए करते हैं कि कि बहुत्त नहीं प्रॉण जाएबर र西雅 करते हैं कि लगका यार्म